इस वीडियो सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं number conversion के बारे में, जहां पर हम एक नंबर को एक number system से दूसरे number system में कन्वर्ट करना सीख रहे हैं। तो यहाँ पर हमको टोटल 12 कन्वर्जन सीखना है, जिसमें से हम 8 अभी तक देख चुके हैं। अब जो हम देखने वाले हैं वो है hexadecimal to binary conversion, जो कि है मेरा नाइन्थ नंबर का कन्वर्जन। तो चलिए देखते हैं हम हेक्साडेसिमल नंबर को बाइनरी नंबर में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल लेके चल रहा हूँ जिसको मैं बाइनरी में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। मेरे पास एग्जाम्पल है four F one point eight five one, जो कि हेक्साडेसिमल में है, जिसको मैं बाइनरी में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। बाइनरी में किसी हेक्साडेसिमल नंबर को कन्वर्ट करने से पहले आपको हेक्साडेसिमल नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करना आना चाहिए, एक एक नंबर को। उसको हम चलिए सीखते हैं कैसे कर सकते हैं। तो आपको पता होगा हेक्साडेसिमल नंबर में टोटल 16 नंबर्स होते हैं, जो कि होते हैं 0 से लेके 15 तक। 10, 11, 12, 13, 14 एंड 15। जहाँ पर हम 10 को ए बोलते हैं, 11 को बी, 12 को सी, 13 को डी, ई एंड 15 को एफ बोलते हैं। यदि मैं इन नंबर्स का बाइनरी नंबर यहाँ पर लिखूं तो इसको हम कैसे लिखेंगे? क्योंकि आपको पता है हमारे पास टोटल 16 नंबर्स हैं, तो इसको लिखना बहुत ही आसान है, मैं आपको सिखा देता हूँ। सबसे पहले टोटल 16 नंबर्स हैं, तो सबसे पहले मैं 8 0 लिखूंगा और 8 1 लिखूंगा। 0 से स्टार्ट करूंगा तो 0 0 0 0 0 0 0 0, तो 8 मैंने 0 लिखे। अब इसके बाद 8 1 लिखूंगा, तो 8 0 और 8 1 मैंने लिख दिए। अब इसके बाद मैं क्या करूंगा, मैं 4 ज़ीरोज़ और 4 वंस लिखूंगा। तो 4 0, सबसे पहले 0 लिखना है मुझे, फिर 4 1 लिखना है, फिर 4 ज़ीरोज़ लिखना है, फिर 4 1 लिखना है। इसके बाद 2 0 और 2 1 लिखूंगा। 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1। उसके बाद मैं एक ज़ीरो एक one zero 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 one, तो लास्ट में मैंने एक ज़ीरो और एक वन लिखा। तो इस तरीके से ये आपके सारे कॉम्बिनेशंस बन जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने Hexadecimal नंबर को बाइनरी नंबर में कन्वर्ट कर लिया वन बाई वन। अब यदि आपको किसी नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करना है जो कि हेक्साडेसिमल में है, जैसे कि मैंने एग्जाम्पल में लिया है, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं हमारा क्या एग्जाम्पल है। हमारे पास क्वेश्चन है four F one point eight five one जो कि हेक्साडेसिमल में है, जिसको हमें बाइनरी में कन्वर्ट करना है। तो मैं क्या करूँगा, इस सारे नंबर को four F one point eight five one अलग अलग लिख लूँगा। इसके बाद मैं हर एक पर्टिकुलर नंबर को उसके हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करूंगा। जैसे मुझे फोर को हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है तो आप देखेंगे फोर यहाँ पर है जिसका हेक्साडेसिमल है ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, तो यहाँ लिखूंगा मैं ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो। उसके बाद एफ को कन्वर्ट करना है तो एफ यहाँ पर है जिसका हेक्साडेसिमल है four times one, so one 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 लिखूंगा मैं। उसके बाद मुझे वन को कन्वर्ट करना है तो वन यहाँ पर है जिसका हेक्साडेसिमल है zero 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 one, so zero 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 one, then point मैं वैसे ही लगाऊंगा। इसके बाद मुझे एट को कन्वर्ट करना है, सो एट यहाँ पर है, वो है one triple zero, so one triple zero मैं यहाँ लिखूँगा। उसके बाद फाइव है तो फाइव यहाँ पर है जो है zero one zero one, zero one zero one लिखूँगा मैं। फिर वन अगेन यहाँ पर है तो ज़ीरो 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 वन। तो इस तरीके से मैंने सारे नंबर्स को एक एक करके हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट कर दिया। अब इन सारे नंबर्स को मैं एक साथ लिख लूँगा। तो यहाँ से स्टार्ट करता हूँ मैं zero one zero zero, four times one, then triple zero one, then point, then one triple zero, then zero one zero one, then zero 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 one. तो ये जो नंबर है ये बाइनरी नंबर है जो कि hexadecimal four F one point eight five one का बाइनरी है। तो ये मेरा हो गया आंसर। यहाँ पर आप आगे वाला जो जीरो है उसको हटा सकते हैं क्योंकि किसी भी नंबर के आगे मैं कितने भी जीरोज़ लगा सकता हूँ। तो इस तरीके से मैंने हेक्साडेसिमल नंबर से बाइनरी नंबर में कन्वर्ट कर लिया। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ हेक्साडेसिमल नंबर्स को बाइनरी में एक एक करके चेंज करना है, जैसे मैंने यहाँ पर किया। यहाँ पर मैंने फोर को F one eight five one इन सबको एक एक करके उनके हेक्साडेसिमल बाइनरी पार्ट में कन्वर्ट कर दिया, तो मेरा सारे नंबर का बाइनरी नंबर बन गया। I hope आपको क्लियर होगा कि हमने ये कन्वर्जन कैसे किया है। यदि आपको कहीं भी कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.